नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंडियन royal jelly के बारे में। डोंट वरी, मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये royal jelly एग्जैक्टली होता क्या है, इंडियन royal jelly में क्या खास बात है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट खबर यहां पर सामने आई है कि जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये पाया है कि Thailand और Taiwan का जो royal jelly है उससे बेहतर quality का जेली आपको इंडियन royal jelly देखने को मिलेगा। यहां पर आप देख सकते हैं Indian royal jelly came up to mark beat top quality products from Thailand and Taiwan. अभी तक ये एस्टैब्लिश नहीं हुआ था, लेकिन इसकी वजह से काफी कुछ बदलाव हो सकता है। जो हमारे बी कीपर्स होते हैं, जो इसकी देखभाल वगैरह करते हैं, उनके रेवेन्यू में, उनके ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में हम देखने की कोशिश करेंगे कि इसका पूरा इंपैक्ट क्या होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको सिंपली हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर study I Q dot com पर जाना है। जितने भी कोर्सेज हैं आपको वहां पर अवेलेबल करा दिए जाते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए यहां पर जो पुणे बेस्ड रिसर्चर्स हैं, मैं आपको बताऊंगा कहां से एग्जैक्टली बिलोंग करते हैं, लेकिन पुणे बेस्ड रिसर्चर्स ने यहां पर कंपेयर किया Thailand और Taiwan के जो royal jelly हैं उनके साथ, और यह पाया कि भारत का जो royal jelly है वो उनके भी quality को भी सरपास कर देता है। बेसिकली अगर आप देखोगे तो FSSAI, that is Food Safety and Standard Authority of India, जो फूड से रिलेटेड चीजों को गवर्न करती है, 2019 में उन्होंने यहां पर कुछ स्टैंडर्ड सेट किया था और उससे कहीं बेहतर आपको इंडियन royal jelly देखने को मिलेगा। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं, हेल्थ बेनिफिट्स मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हमें यह समझने की जरूरत है कि ये royal jelly होता क्या है। देखो royal jelly अगर आप देखोगे तो ये मिक्सचर है honey और साथ ही साथ यहां पर जो वर्कर बीज होते हैं, वर्कर बी अगर आपने देखा हो तो ये रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते, ठीक है। तो इनके ग्लैंड से जो भी सिक्रीशन होता है उसका और honey का एक प्रकार से मिक्सचर कह सकते हो आप, ठीक है। ये पर्ली व्हाइट या फिर पेल येलो कलर का होता है। मैं आपको दिखाता हूं, देखिए ये नॉर्मल honey हो गया जो कंज्यूम किया जाता है, लेकिन ऊपर आप देख सकते हो ये आपका पेल येलो कलर का देखने को मिल रहा होगा। इसी को कहा जाता है royal jelly. और आजकल तो क्या है कि टैबलेट फॉर्म में, पाउडर फॉर्म में, इस तरह भी कमर्शियली इसको बेचा जाता है। अगर इसके अंदर हम बात करें कंटेंट की, तो मॉइस्चर जो वाटर की क्वांटिटी है काफी ज्यादा होती है, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट। लिपिड्स हो गया, इसकी क्वांटिटी आप देख सकते हो, मिनरल्स, प्रोटीन, शुगर, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा और बहुत ही न्यूट्रिशियस माना जाता है ये। इनफैक्ट अगर हम कमर्शियली बात करें तो अगर हमें कमर्शियली बाजार में बेचना है तो उतना ज्यादा एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। इसकी वजह से क्या होता है, इसका जो प्रोडक्शन है royal jelly का, वो आपका नेचुरल हैबिटेट के बाहर होता है। एक प्रकार से आप कह सकते हो कि आर्टिफिशियली इसको प्रोड्यूस किया जाता है। I hope कि समझ रहे होंगे, क्योंकि नेचुरल तरीके से उतना प्रोडक्शन इसका पॉसिबल नहीं है। और इसका हार्वेस्ट अगर आप देखो, जो सबसे परफेक्ट टाइम होता है, तो जो लार्वा होता है ना, वो पांच दिन पुराना हो जाता है, तो मैक्सिमम royal jelly हम उसमें से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और एक्सट्रैक्शन का भी प्रोसेस बहुत ही ज्यादा कठिन होता है।
यहाँ पर जो स्पेशली ट्रेंड मैन पावर है वही यहाँ पर ये royal jelly को निकाल सकते हैं, राइट। तो ये सारी चीजें हमें ध्यान रखनी है। इसके साथ साथ जैसे ही हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, इसका प्रोडक्शन होगा, तुरंत यहां पर इसको एक प्रॉपर टेम्परेचर में रखना होता है। बेसिकली जीरो डिग्री के नीचे, जीरो डिग्री सेल्सियस के नीचे इसको रखना होता है, अदरवाइज ये खराब हो जाएगा। रिकमेंडेड टेम्परेचर तो बताया जाता है कि माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, और इसी की वजह से स्पेसिफिकली अगर आप देखो तो royal jelly के लिए एक अलग से फ्री, फ्रीज जो ड्रायर है वो आपका आता है, ताकि जैसे ही royal jelly का प्रोडक्शन हुआ उसको इस ड्रायर के अंदर डाल दिया जाता है और उसमें से मॉइस्चर रिमूव करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। प्रेजेंट में अगर आप देखिए तो भारत के अंदर सिर्फ तीन ऐसे मशीन आपको देखने को मिलेंगे, और ये भी हम जर्मनी से इंपोर्ट कराते हैं। इसके अलावा एक और मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, इसका जो हाइव होता है वेल मेंटेन्ड, अगर हम हाइव देखें, मैंने आपको बताया ना आर्टिफिशियली प्रोड्यूस करने की कोशिश की जाती है, तो इसका जो, जो छत्ता होता है ना, मधुमक्खी का छत्ता जैसे हम बोलते हैं, इसका हाइव अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम उसमें 900 ग्राम जो है royal jelly एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है। इसके अलावा अब तो अब हमने समझ लिया कि ये royal jelly क्या होता है, लेकिन इंडियन royal jelly क्या है। देखो इंडियन का मतलब क्या हुआ कि हमारा जो पैमाना है, हमारा जो स्टैंडर्ड है, उसका स्टैंडर्ड काफी बेहतर है बाकी royal jelly से, ठीक है। तो इसीलिए अलग-अलग देश का उसी के हिसाब से नाम दे दिया जाएगा। Taiwan के अंदर ताइवानीज royal jelly, Thailand के अंदर उनका royal jelly हो गया, राइट। तो यहां पर भारत में अगर आप देखिए तो 2019 तक कोई भी स्टैंडर्ड सेट नहीं किया गया था। फाइनली 2019 में एफएसएसएआई ने यहां पर जो स्टैंडर्ड है उसको सेट किया, और इसका जो स्टैंडर्ड सेट किया जाता है ना वो अलग-अलग पैमाने पर किया जाता है, जैसे कि मॉइस्चर का कंसंट्रेशन कितना है, शुगर का, शुगर का, प्रोटीन का, ये सब कंसंट्रेशन उसमें कितना है उसके हिसाब से स्टैंडर्ड सेट कर दिया जाता है। इनफैक्ट एक और चीज मैं आपको बताता हूं, पूरे विश्व में अगर आप देखोगे कुछ ही ऐसे देश हैं जिनका खुद का स्टैंडर्ड है, जैसे स्विट्जरलैंड हो गया, बुल्गारिया, ब्राजील, उरुग्वे, बाकी कहीं पर भी स्पेसिफिक स्टैंडर्ड नहीं मिलेगा। लेकिन भारत ने भी 2019 में इसका स्टैंडर्ड सेट किया था और इसमें भी बहुत मेहनत लगी थी। अगर आप देखो तो दो, दो साल पहले यहां पर पुणे बेस्ड जो रिसर्चर्स हैं वहां पर एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है central bee research and training institute, इसके अलावा पूना कॉलेज ऑफ फार्मेसी, और साथ ही साथ जो सीएसआईआर है उसकी एक लेबोरेटरी है जिसका नाम है नेशनल केमिकल लेबोरेटरी। इन तीनों ने मिलकर इस पूरे टास्क को लिया ताकि भारत के अंदर भी एक अपना स्टैंडर्ड हो। और यहां पर बेसिकली हमने क्या किया कि Thailand का जो royal jelly है उसको इंपोर्ट कराया और फिर भारत के royal jelly से कंपेयर किया। भारत में भी बहुत सारे सैंपल्स मंगाए गए, जैसे आंध्र प्रदेश से, उत्तराखंड से, हरियाणा से, झारखंड, महाराष्ट्र से। इन सभी सैंपल्स को एक प्रकार से Thailand के साथ और बाकी के royal jelly के साथ कंपेयर किया गया और उसके अंदर हमने ये पाया कि भारत का जो royal jelly है वो काफी बेटर quality का है। और इसमें भी आपको एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि इसमें क्या होता है ना, जो honey बीज होती है, जो मधुमक्खी होती है, वो कौन से फ्लावर का पॉलन उठा रही है, गैदर कर रही है। देखिए बी की अगर हम बात करें, अब बी का सबसे ज्यादा फायदा ह्यूमन काइंड के लिए क्या है, वो यही है ना कि पॉलन को एक जगह से दूसरे जगह ले जाती है। इसकी वजह से जो एग्रीकल्चर हो गया, फ्लावर हो गया, बहुत सारा फ्लरिश होता है, ठीक है। तो यहां पर अब देखने को यह मिला हमें कि कौन से प्लांट से वो आपका पॉलन उठा रही है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि royal jelly कितना बेहतर quality का होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो मस्टर्ड के जो फ्लावर्स होते हैं वहां से अगर वो पॉलन को उठाती है, स्प्रेड करती है दूसरे दूसरे जगह, तो उस वाले हनी बी का जो royal jelly है वो सबसे बेस्ट quality का होता है। अगर सपोज मैं कहूं मेज जो मक्का होता है उसके प्लांट से अगर पॉलन को उठाती है, अलग अलग फैलाती है, तो उसका quality उतना बेहतर नहीं होता। तो I hope कि यू यू आर अंडरस्टैंडिंग कि यहां पर जो प्लांट है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कि royal jelly की quality कैसी होगी। तो मस्टर्ड वाला पॉलन कंटेंट जो है हाईएस्ट प्रोटीन कंटेंट, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज मैं आपको बताता हूं, हमारा जो royal jelly है वो Thailand, चाइना, Taiwan, इन सबसे तो बेहतर है ही है, लेकिन विश्व में अगर आप देखोगे सबसे बेस्ट quality का जो royal jelly है वो आपको मिलेगा इटली के अंदर, इटालियन royal jelly. तो यहां पर जब हमने इटली के साथ कंपेयर किया तो हमने ये पाया कि इटालियन royal jelly के बराबर ही है भारत का जो royal jelly है। तो एक काफी इंपॉर्टेंट यहां पर डेवलपमेंट हुआ। और यहां पर आप देख भी सकते हो कि आईएसओ परमिसेबल लिमिट कितनी है और भारत का royal jelly का जो लिमिट है वो कितना है। आप देख सकते हैं हर मामले में आपको बेहतर यहां पर देखने को मिलेगा। कोई भी आप पैमाना ले लीजिए, glucose, total sugar, protein, moisture, हर चीज में इंडियन royal jelly काफी बेहतर परफॉर्म कर रहा है। तो चलिए हमने इसके बारे में समझ तो लिया सब कुछ, लेकिन क्वेश्चन यह है कि ये आखिरकार है क्या, मतलब इसका फायदा क्या होता है, इसको कंज्यूम करने से ऐसा क्या बेनिफिट है जिसको लेकर इतनी ज्यादा चर्चा हो रही है। देखिए बताया जाता है कि डेली, कोई ऐसा नहीं है कि आपको दो सौ ग्राम पाँच सौ ग्राम हर हर रोज कंज्यूम करना है। मैक्सिमम यहां पर बोला जाता है कि 500 mg, जी हाँ मैं mg की बात कर रहा हूं, 500 mg कंज्यूम किया जाए हर दिन तो बहुत अच्छा हेल्थ बेनिफिट मिल सकता है। जैसे कि ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होते हैं इसके अंदर, जो डैमेज्ड सेल्स होता है उसको क्योर कर सकता है, इंप्रूव कर सकता है। इनफैक्ट कैंसर पेशेंट्स को बोला जाता है कि हर रोज आप 10 मिलीग्राम जो royal jelly है उसको कंज्यूम करिए। और साथ ही साथ जो महिलाओं में अगर फर्टिलिटी की कोई प्रॉब्लम है उसको इंप्रूव करने की कोशिश करता है। इसके अलावा अगर महिलाओं में कोई प्री मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम हो गया, पोस्ट मेनोपॉजल प्रॉब्लम हो गया, उन उनको भी काफी ज्यादा अच्छे से सुधारने की कोशिश करता है। इसके साथ साथ एजिंग की प्रॉब्लम को यहां पर कट डाउन करता है। इसको कंज्यूम करने से यहां पर काफी यंग दिखते हैं लोग, और इसीलिए अगर आप देखोगे जो सेलिब्रिटीज होते हैं उनके अंदर काफी पॉपुलर है royal jelly, वो कंज्यूम करते हैं। इनफैक्ट एग्जांपल के तौर पर जापान का एग्जांपल लीजिए, जापान में लोग बहुत लंबे समय तक जी सकते हैं, उनका लाइफ स्पैन बाकी विश्व अगर आप देखो तो काफी बड़ा होता है, सौ सौ साल से ज्यादा लोग जीते हैं वहां पर। उसका एक लिंक कहीं ना कहीं बताया गया है क्योंकि वो लोग कंज्यूम करते हैं royal jelly को, ठीक है, तो ये भी आप देखने को मिल रहा होगा। तो चलिए इसकी वजह से फाइनली सिग्निफिकेंस क्या है, इंपैक्ट क्या आएगा भारत के ऊपर। जैसा मैंने बताया कि यहां पर अगर आप देखो जो royal jelly का डेवलपमेंट हुआ है उसकी वजह से भारत के अंदर जितने भी बी कीपर्स हैं जो मधुमक्खी पालन वगैरह करते हैं, दो लाख से ज्यादा उनकी संख्या देखने को मिलेगी। लेकिन उनमें से बहुत कम ऐसे हैं, मुश्किल से पांच परसेंट भी ऐसे नहीं है जो royal jelly का कलेक्शन करते हो, जिनको पता हो, मैंने बताया ना स्पेसिफिक ट्रेनिंग चाहिए होती है उसके लिए। तो अब यहां पर ज्यादा से ज्यादा बी कीपर्स को ट्रेनिंग दिया जाएगा ताकि इसका भी एक्सट्रैक्शन हो सके और इसकी वजह से उनको बहुत फायदा मिलने वाला है। और साथ ही साथ हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर आप भारत में करंटली देखिए तो अगर आप खरीदने जाओगे ना तो उसमें कई बार लिखा होता है मेड इन इंडिया, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखो तो मेड इन इंडिया नहीं होता है। भारत में अभी कमर्शियली सेल नहीं किया जाता। मैं आपको बताता हूं होता क्या है, ये बाहर से इंपोर्ट कराते हैं भारत की जो कंपनीज हैं और उसको रीपैकेजिंग कर देते हैं और कहते हैं कि देखिए मेड इन इंडिया भारत का royal jelly है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं ये रीपैकेजिंग की वजह से दिखाया जाता है और ज्यादातर चाइना वगैरह से हम इंपोर्ट करते हैं, लेकिन अब इसको ज्यादा बढ़ाया जाएगा तो जो इंपोर्ट है चाइना से बाकी के देशों से वो हम कट डाउन कर पाएंगे। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग इंडियन royal jelly के बारे में। आई होप कि सब कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, अभी मैंने आपको बी के बारे में बताया कि जो पॉलन कैरी किया जाता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है पूरे मैनकाइंड के लिए, ह्यूमन बींग्स के लिए। तो क्या बता सकते हो जो बी है मतलब मक्खी है वो उसको जब कैरी करती है तो बॉडी के किस पार्ट से कैरी किया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, एक पर्टिकुलर बॉडी के पार्ट से कैरी किया जाता है। चार ऑप्शन है, इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से भी इसका सही उत्तर ले सकते हैं। एंड, uh, कई सारे एमसीक्यूज मैं लगातार यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, सभी कुछ आपको वहां पर मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.